कर्तव्यनिष्ठ चिड़िया। तो ये कहानी है, एक बार एक गांव में आग लग गई। सभी गांव वाले उस आग को बुझाने का प्रयास कर रहे थे। यह दृश्य पेड़ पर बैठी एक चिड़िया ने भी देखा। चिड़िया ने सोचा कि मुझे भी गांव वालों की आग बुझाने में मदद करनी चाहिए। उसने देखा कि पास में ही एक सरोवर है। वह उस सरोवर के से बार-बार अपनी चोंच में पानी भरती और उसे आग पर डाल देती। उसी गांव के एक मकान की छत पर एक कौवा भी बैठा था। वह यह दृश्य देख रहा था। वह सोच रहा था कि यह चिड़िया पागल है। यह सोचती होगी कि वह अपनी चोंच से पानी डालकर आग बुझा देगी। वह बार-बार चिड़िया को आग पर पानी डालते देखता रहा। जब उससे नहीं रहा गया तो वह चिड़िया के पास आकर बोला, अरे चिड़िया, तुम क्या ये समझती हो कि तुम्हारी चोंच के द्वारा फेंके गए थोड़े से पानी से यह आग बुझ जाएगी? तब चिड़िया ने कौवे से कहा कि मैं तो यह नहीं समझती कि मैं इस आग को बुझा पाऊंगी या नहीं, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि भविष्य में जब भी इस आग की घटना का जिक्र होगा, मेरा नाम आग बुझाने वालों की गिनती में होगा। छत पर बैठकर तमाशा देखने वालों की गिनती में तो नहीं होगा। तो बच्चों, हमें इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा काम करते रहना चाहिए और दूसरों की हमेशा मदद करते रहना चाहिए।